नमस्कार, मैं हो ससी, आए जार्खन की टॉप 25 पर मुख खबर जानते हैं मति-टी नियमावली पर सुनवाई पूरी फैसला सुरक्षित हाई कोट ने सुनवाई में सरकार से पूछा कि हिंदी को मातरू भासा के सुची से क्यों हटाया गया इस पर सरकार की ओर से अधिवक्त सुनिल कुमार ने बताया कि हिंदी को हटाया नहीं गया बली क्वालिफाइंग पेपर में रखा गया है भासा के पेपर से हिंदी या अंग्रेजी को हटाने के फिछे अस्थानिय भासा को प्रुसाहित करना है यहां की संस्कृती रिती रिवाज और छेत्रिय भासा को सुरक्षित संरक्षित करने के लिए ऐसा किया गया है राज सरकार को अस्थानिय लोगों के कल्यान के लिए किसी परकार के निती बनाने का अधिकार है वहीं प्रार्थियों द्वारा दलील दी गई की सरकार द्वारा संसोधित ने उक्तिनी मावली में लगाई गई सर्थों के कारणवाय से अभियार्तियावेदन नहीं कर पा रहे हैं जिन्होंने राज्य के संस्थान से असनातर के डिक्री प्राप्त की है लेकिन दस वी बरहावी की परिक्षा दूसरे राजो से पास की है जहारखन में अभी से मौसम का मिज़ाज बदालने लगा है परदेश का एक जीला ऐसा भी है जहां अभी से ही धूंद छाने लगी है बतादे कोहरे की वज़ा से बुद्धवार को सड़क दुरगाटना भी हो गया जिसमें बाइक सवार घायल भी हो गया इस बीश मौसम केंद्रे ने राजधनी राची समेथ पांच जीलो में बजरपात के साथ साथ वर्सा की चतावने जारी किया है रांची की बिरसा मुंडा यार पोटिशीत मौसम केंद्रे ने ततकालिन मौसम चेतावने जारी किया है जिसमें कहा है कि देवघर दुम का गुमला खुटिय और रांची जिला के कुछ भागों में अलग अलग दो से तीन घंटे में में गर्जन तता बजरपात के साथ हलके से मददच की बार्चा हो सकती है इतना ही नहीं पाकोर्ट साहेवगंज बुकारो धनबाद पलामो और सिम्डेगा में भी कुछ हिसो में हलके से मदच की बार्चा की संभवना जताई गई है एक करोड के इनामी नक्सली मिसीर बंसरा दस्ते के साथ मुधभेड पच्मी सिम्हुम जीले के टोटो थाना छेतर के रेंगरा हाथ वण छेतर में परतिवन धीत माकबा मवादी संगठन के इनामी मिसीर बेसरा ओर्फ सागर एवां मारक दस्ता के साथ सज़से अजाय महतों के दस्ता के साथ पुलिस टीम की मुधभेड हुई नक्सली मिसीर बेसरा के खिलाब एक रोर और नक्सली अजाय महतों के खिलाब 25 लाक रुपए का इनाम है पुलिस को भारी परता देख मवादी नेता अपने दस्ता के सज़सेों के साथ भाग खड़े हुए मुधभेड के बाद छापे मारे दल ने इलाकों को चारो तरब से घेरा बंदी कर सखन सर्च अप्रिसन चलाया है इस दरा नक्सलीों के कैम्प से टेंट वर्दी बरतन और दैनिक उप्यों का समान बरामत किया गया है अधिकारी समझे अपने जिम्मेवारी फाइलों को भी भाग में चकर न काटने दे सियम हेमांत ज्यारखन प्रसासनिक सेवास संग ने राज सरकार द्वारा फुरानी पेंसन योजना लागू किये जाने के निने को लेकर मोखे मंतरी हेमांसरिन का हर्दिक अभिनंदन करते हुए उनके प्रतिया भार व्यक्त किया इस मोखे पर मोखे मंतरी ने अपने संगोधन में कहा है कि लंबे समय से पुरानी पेंसन की मांग सिर्फ ज्यारखन ही नहीं बलिक पूरे देश के सरकारी कर्मियों दवरा उठाई जा रही है राई सरकार ने जार्खन के सरकारी कर्मियों के पुरानी पेंसन योजना की सोगात दी पेंसन बुढ़ापे का सहारा माना जाता है कुछ कारणों से आप सरकारी कर्मियों से पेंसन रुपी सहारे की लाठी को चीन लिया गया था लेकिन हमारी सरकार ने आपको उस लाठी को देने का काम किया जार्खन मंत्राले इस्थी सभागार में जार्खन प्रसासनिक स्थ्यवासंग की ओर से अभार प्रकट समारों में सम्मोधित करते वे सियम्हमांसुरेन ने कहा कांग्रेश के तिन निलाम्बित बिधायको की आयोगता मामलेक की सुनवाई अस्थागित जारखन बिधान सभा अध्यक्ष रमीजनात महतों ने बुद्धवार को तिन निलम्बित कांग्रेस बिधायकों को दल बदल बिरोधी कानून के तहट आयोग घोसित करने के मामले के सुनवाई अनिस्चित काल के लिए अस्थागित कर दी संचिप्त सुनवाई के बाद अध्यक्ष निया काते हुए मामले को अनिस्चित काल के अस्थागित कर दिया कि बिधायकों ने और समय की मांग करते हुए एक हलप नामा पेस किया है स्पीकर ने कहा है कि मैं इस पर विचार करूँगा और उन्हें अपने फैसले से अउगत कराऊंगा जमानत की सर्तों के कारण कुलकाता में फासे बिधायकों ने बिधान सबाद द्यक्ष के न्याई करण के समक्ष एक याज के दायर कर मामले में अपना जवाब दाकिल करने के लिए आठ सप्ता का समय मांगा है गढ़वा में रासन नहीं मिला तो सो लोगों ने वीडियो करयाले पर किया हंगामा जारखन के गढ़वा जिले में रासन नहीं मिलने पर लोगों ने बुद्धवार को परखन मुख्याले पर जम कर हंगामा किया परखन विकास पता अधिकारी को कर्याले से बाहर आना पड़ा स्वावस्ते ज्यादा ग्रामिनों ने वीडियो को लिखित आवेदन दिया साथ ही मौकिक रूप से अपनी सिकाईट से भी उन्हें अवगत कराया मामला गढ़वा जी लेके धोर की परखन कहा है परखन के खुटिया गाओं के 120 ग्रामिन बुद्धवार को परखन मुख्याले पहुचे और हंगामा करने लगे ए लोग नियमित रासन देने की मांग कर रहे थे ग्रामिनों के हंगामे की सुचना वीडियो को मिली तुवे अपने दफ्तर से बाहर आया और ग्रामिनों से मुलकात की धनबाद एनकाउंटर मामला एंडिये में नौकरी की बात कहा था सुभाम धनबाद एनकाउंटर मामला में एन्डिये में चैनित होने के नाम पर सुभम सिंग राजपूत पिछले एक वरस से घर से बाहर रहा था घरवालों से कहा था कि पुन्ये में ट्रेनिंग चल रही है अपने दादा एवं पिता से इसके लिए रासे भी मांग ली थी घरवालों के अनुसार वह राखी में अमतिम बार भूली आया था हलाकि भूली के नागरिकों का कहना है कि उसे एक दो दिन पहले भी छेतर में देखा गया था वह मुलता आरा बिहार का रहने वाला था जारखन प्रसासनिक सेवा के अफसरों को बेतन के साथ साथ स्टडी ग्रांट सियम हमान थे जारखन प्रसासनिक पतादिकारियों के लिए खास दिन रहा बता दे राजे का कोई प्रसासनिक पतादिकारी अगर बेतर सिक्षा के लिए बाहर जाएगा तो उसे बेतन के अलावा सरकार उसकी सिक्षा के लिए भी पैसा देगी इसके अलावा अब राज प्रसासनिक सेवा के पता दिकारी जीला भरमन के दोरान सरकीट भवन का भी उप्योग कर सकेंगे ये सारी घोसनाई सियम हमन सुरेन ने बुद्धवार को आयोजीत सभागार समार हो के दोरान की आपको बता दे कि जारकन प्रसासनिक सेवा संग ने पुरानी पिंसन विजन लागू होने पर मुख्य मंतरी हमन सुरेन का भार कार करम आयोजीत किया था एक सितंबर दोहरबाई से राजे में लागू की गई पुरानी पिंसन विजना को लेकर सरकारी करमचारियों में काफी उत्सा है सीयम हमन का राजे पाल पर तंज हम उनके कहने के बाद बोलेंगे अब जानता की बारी जारखन के मुख्य मंतरी हमन सुरेने चुनाव आयोग के पत्र को लेकर राजबहुन के चुपी पर बुद्धवार को एक बार फित तंज कसा प्रोजेक्ट बहुन सची वाले में जब उनसे पुछा गया कि अभी तक राजबहुन के तरफ से कुछ असपश्ट क्यों नहीं किया जा रहा तो उन्होंने कहा कि या सवाल आप लोगों को जीन से पुछना चाहिए उनकी बज़ाए आप मुझ से पुछ रहे हैं हम तो उनके कहने के बाद बोलेंगे अब बोलने की बारी जानता कि है जिसे बोलना है उससे पुछना चाहिए बता देए समन्ध में सदर में विश्वासमत प्रस्ता पर उन्होंने कहा कि वह मेरा कलासरूम था सभी वहाँ इस्टुडेंट थे वहां सबको बोलना चाहिए था ये अभी कहा कि जिसमे क्या होगा ये मैं नहीं बोल सकता इससे जुड़े लोग ही बोलेंगे जिसकी जिम्मेदारी है उसको बोलना चाहिए बगर उनके बोले मैं क्या बोल सकता हूँ जारखन में तै सीमा के बाद वाहन घोसीत होंगे कभाण जारखन में राज सरकार ने मोटर वाहनों को कभाण घोसीत करने समन्धित केंदरे की नीती को पूरी तरह से अपना लिया है इसे समन्धित प्रस्ताव राजे कैबिनेट से पारित हो चुका है निबंधित वांओ के निधादित समय सीमा पार कर चुके वांओ को चलान गर कनूनी तो होगा ही इसके लिए जानमाल का खत्रा और भारी जुर्माना लगाये जाने की भी संभावना बनी रहेगी जार्खन में किसानों को प्रती एकड़ 3,000 रुपेय देगी जार्खन सरकार जार्खन में सुखार से निपटने के लिए पर्यास तेज कर दिया गया है परभावित परखंडों के चेहन के बाद किसानों को धान की फजल के नुकसान के अधार पर सहायता रासिता की जा रही है बताद 30 से 40 पर 30 तक का नुकसान होने पर किसानों को 3,000 रुपे प्रती एकड़ किदर से सहायता देने का प्रविधान किया जा रहा है इसके अलावा मवसियों के चारे के लिए अतिरिक्त सहायता देने की योजना भी विभाग बना रही है मवसियों के लिए निसुलक सूखा चारा उपलब्द कराने के लिए बाहर की कंपनियों से संपर्ग किया गया है राजे में तीन लाख हेक्टेर भूमी पर दलहन की खेती करने के लिए क्रिशी निदेसाले ने परखंड करयाले के जरिये किसानों को अनुदानित दर पर दलहन के बिज उपलब्द कराने की सुरुवात किया है दुमका मामले में चार्शिट दाखिल करेगी दुमका पुलीस दुमका में एक तरफा प्यार में पेट्रोल छिड़क कर जला दी गए की सोरी के मामले में तीन दिनों के भीतर दुमका पुलीस चार्शिट कर देगी इस प्रकरण में जेल भेजेगा मुख्या आरोपीत मोहमत साहरूक हुसैन वा उसके सोयोगी छोटु खान के बिरोध दुमका पुलिस की चार्टित तयार है राजे बीधी बिग्यान परयोगसाला की रिपोर्ट को छोड़ कर सेस सभी रिपोर्ट परयाप्त साक्ष गुवाहरों के बियान आदी पूलिस ने ले लिया है मृतिका की बिसरा की जाच राजे बीधी बिग्यान परयोगसाला में चल रही है बसंत सुरेन बोले रीफ्रेस होने गय थे रायपूर परिवार हमेशा दुमका के जानता के साथ खड़ा है उन्होंने कहा कि दोनों मामलों में सरकार वो अप्रसासन अपना काम तेज से कर रही है गुमला में कुपोसित बच्चों का निसुलक इलाज के साथ साथ प्रती दिन सो रुपए मिलेंगे पांचवार आश्ट्रे पोसन मा एक से तीस सितंबर 2022 के तहत महिला और स्वास्ते तथा बच्चा और सिक्षा की ठीम पर गुमला जिला में पोसन अभियान चलआया जा रहा है जीला समाज करल्यान विभा गुमला की ओर से चलाये जा रहे पोसन अभियान के तहट छो वरत से कम उम्रे के बच्चों एवं गर्वती महिलाओं वसी सुओं को दुखद पान कराने वाली मताओं की एनिमिया जाच जाच मेनीमिया से अति पृत पाए जाने वाले बच्चों को चिनित कर MTC सेंटर में निसुलक इलाज किया जा रहा है इलाज कराने वाले बच्चों को सरकार की ओर से प्रसाहन सो रूप प्रती दीन सो रूपई भी दिया जा रहा है इसके साथ ही गरबवती हम सीसू को दुगद पान कराने वाली मतावों को पोशन के प्रतिजागरूप करते हुए उन्हें पोश्टिक आहार लेने के लिए प्रेरित किया जा रहा है मल्टी एस्टोरेज बिल्डिंग के रूप में डेवलप होंगे कल्यान विभाग के होस्टल जार्खन सरकार राज्य में कल्यान विभाग के होस्टल को डेवलप करने वाली है सवी होस्टल मल्टी एस्टोरेज बिल्डिंग के रूप में बिक्सित किये जाएंगे यहां तमाम तरह की सुविधाय स्टूडेंट को मुहया कराई जाएगी जल्द ही कल्यान विभा के आदिवासी होस्टल में रहने वाले स्टूडेंट सुविधायों से जूजने की बजाय अपनी पढ़ाई पर फोकस कर सकेंगे इस बात की घोसना सीम हमन सुलें ने मंगलबार को करम पर्व के मौके परुण होने उक्त घोसना रांची के सर्कुलर रोड इस्थीद विवेंस कोलेज छात्रवास परिसर से किया है धन्यवाद